Hello friends, welcome to my YouTube channel Stiphan Academy में आपका स्वागत है। और दोस्तों, आज का हम वीडियो लेकर आए हैं bsc एग्रीकल्चर थर्ड सेमेस्टर वालों के लिए, जो उनका अगला एग्जाम होने वाला है fundamental of plant breeding का। उसके लिए कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, कुछ नहीं बल्कि आप लोगों के इतने अच्छे क्वेश्चन इस वीडियो में मिलने वाले हैं कि आप लोगों ने अभी तक ऐसा वीडियो नहीं देखा होगा, क्योंकि इसमें मैंने हर प्रकार के क्वेश्चन रखे हुए और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आप लोगों से निश्चित तौर पर पूछे जा सकते हैं, वही क्वेश्चन इसमें रखे गए हैं। तो वीडियो को प्लीज़ स्किप ना करें, पूरा देखिए और वीडियो अंत तक जरूर देखें। अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करिए जिससे उनकी भी हेल्प हो सके। चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, ठीक है। और इसी प्रकार की मैं आशा करता हूँ कि वीडियो आप लोगों के लिए हर मतलब हर सब्जेक्ट के पेपर तक, एग्जाम तक आप लोगों को प्रोवाइड होते रहेंगे, क्योंकि अभी तक जो आप लोगों का फर्स्ट पेपर हुआ था उसमें मैं वीडियो नहीं बना पाया था, कुछ समस्याएँ आ गई थी इसलिए से। चलिए वीडियो शुरू करते हैं और इसमें देखते हैं प्लांट ब्रीडिंग में, वो भी मैंने हिंदी में कुछ क्वेश्चंस आप लोगों के लिए बनाए हुए हैं जो आपकी आप लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेंगे, ठीक है। चलिए देखते हैं इस वीडियो में क्या-क्या होने वाला है। तो फर्स्ट नंबर पर यहाँ पर दी गई है प्लांट ब्रीडिंग की परिभाषा। प्लांट ब्रीडिंग की परिभाषा पादप प्रजनन। पादप प्रजनन वह कला एवं विज्ञान है जिसके द्वारा पौधों को अधिक आर्थिक महत्व बनाने के उद्देश्य से उसकी आनुवंशिकता में सुधार किया जाता है। प्लांट ब्रीडिंग क्या होता है? पादप प्रजनन वह कला एवं विज्ञान है जिसके द्वारा पौधों को अधिक आर्थिक महत्व का बनाने के उद्देश्य से उनकी आनुवंशिकता में सुधार किया जाता है, ठीक है। और यहाँ पर नीचे मैंने कुछ इंग्लिश में परिभाषाएँ दी हैं जो कि आप लोगों के लिए बहुत ही सरल हैं और बहुत ही इंपॉर्टेंट भी हैं। अगर आप लोग, मैंने आप लोगों को बताया हुआ था कि अगर आप लोग किसी भी परिभाषा को अगर आपसे पूछी जाती है तो आप लोग एक बार इंग्लिश में और इसके बाद हिंदी में अगर लिख देते हैं तो एग्जामिनर उसमें आपके नंबर नहीं काट सकता और उसमें आप लोगों को पूरे नंबर मिलते हैं। तो आप लोग कोशिश करिए कि इंग्लिश वाली भी आप लोगों को आ जाए। इसमें इंग्लिश में दी गई है, plant breeding is an art and science of heredity of plant to improve their economic utility to man, ठीक है। इसके बाद अगला पॉइंट दिया गया है, अगली परिभाषा दी गई है, plant breeding is an art and science of genetic improvements of crop plants. तो इस प्रकार आप लोगों को दोनों परिभाषाएं बहुत ही सरल शब्दों में मैंने आप लोगों के लिए खोजी हुई हैं, तो आप लोग इनको याद करने में कोई कठिनाई नहीं होनी चाहिए। आप लोग याद जरूर कर लीजिए, दो दो लाइन की हैं सिर्फ, ठीक है। और हिंदी में भी आप लोगों की मैंने यहाँ पर ये दे दी है, ठीक है, तो इसे भी आप लोग याद कर सकते हैं। इसके बाद बात करते हैं, हम आते हैं पादप प्र-, पादप प्रजनन का क्षेत्र। अब पादप प्रजनन का जो प्लांट ब्रीडिंग का जो एरिया होता है वो क्या होता है, कैसे होता है। तो नंबर एक पर आता है जर्मप्लाज्म अथवा पादप जीन संसाधन, मतलब जिसे पीजीआर कहते हैं। नंबर सेकंड पर आता है प्रजनन पद्धति, प्रजनन विधियाँ। नंबर तीन पर आता है बीज उत्पादन विधियाँ। ये तीन, ये तीन जो विधियाँ इसमें दी गई हैं, इन्हीं को मिलाकर पादप प्रजनन का पूरा क्षेत्र आप लोगों के समक्ष रखा गया है। तो इसमें सबसे पहले पॉइंट के बारे में बात कर लेते हैं। सबसे पहले में दिया गया है जर्मप्लाज्म। जर्मप्लाज्म क्या होता है? फर्स्ट नंबर पर जर्मप्लाज्म। जर्मप्लाज्म क्या होता है? पौधे की प्रजातियों में उपस्थित कुल भिन्न-, विभिन्नता को उस फसल का जर्मप्लाज्म कहते हैं। पौधे की प्रजातियों में उपस्थित कुल विभिन्नता को उस फसल का जर्मप्लाज्म कहते हैं, ठीक है।
ये आप लोगों के लिए बहुत ही हमारी समझ से बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा। पौधों की प्रजातियों में उपस्थित कुल विभिन्नता को उस फसल का जर्मप्लाज्म कहा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट नंबर पर आता, आता है प्रजनन विधियाँ। प्रजनन विधियाँ क्या क्या होती हैं और उनके क्या कार्य होते हैं ये भी बताया गया है। तो इसमें कहा गया है कि यह पादप प्रजनन का मुख्य भाग है जिसमें आनुवंशिकी के नियम एवं विधियों का पौधों के सुधार के लिए प्रयोग करते हैं। इसके अंतर्गत पादप प्रजनन की विधियाँ, उनके उपयोग, लाभ एवं हानियाँ भी आती हैं। ये आपका प्रजनन विधियाँ हो गई। नेक्स्ट नंबर आता है आपके बीज उत्पादन विधियाँ कुछ इसमें बताई गई हैं। तो बीज उत्पादन विधियों के बारे में देख लेते हैं। नंबर तीन पर बीज उत्पादन विधियाँ, यह तीसरा मुख्य पादप प्रजनन का क्षेत्र है। इसके अंतर्गत उन्नतशील बीज उत्पादन के सिद्धांत एवं विधियाँ आती हैं। इसके द्वारा विकसित जातियों के बीजों का शुद्ध रूप से गुणन करना भी होता है, शुद्ध रूप से गुणन करना भी होता है। ये बीज उत्पादन की पद्धतियाँ होती हैं। इन तीन क्षेत्रों को मिलाकर ये तीनों क्षेत्र बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं पादप प्रजनन के क्षेत्र में, ठीक है। अब इसके बाद बात कर लेते हैं पादप प्रजनन के उद्देश्य। पादप प्रजनन के उद्देश्य क्या क्या हैं, तो पादप प्रजनन के उद्देश्य के बारे में भी बात कर लेते हैं। ये सब क्वेश्चन आप लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होंगे और इनको आप लोग कोशिश करिएगा। मैंने जो ये पॉइंट आप लोगों को दिए हैं शॉर्ट में यहाँ पर दे दिए हैं, इनको आप लोग लॉन्ग में भी आप लोग दो दो चार चार लाइन अगर इसमें आप लोग डिस्क्राइब करके लिख के आते हैं तो आप लोगों के लिए बहुत ही दस नंबर का क्वेश्चन अच्छा बन जाएगा, ठीक है। कोशिश करना अगर आप लोगों से हो जाए तो बहुत ही अच्छा रहेगा। चलिए इसमें देखते हैं पादप प्रजनन के उद्देश्य। पादप प्रजनन के उद्देश्य क्या होते हैं। नंबर एक पॉइंट होता है अधिक उपज, अधिक उपज प्राप्त करना, मतलब पादप प्रजनन का उद्देश्य होता है अधिक उपज प्राप्त करना। नंबर दो पर उत्पादों के गुणों में वृद्धि करना, मतलब कोई भी उत्पाद या कोई भी फसल है उसके गुणों में वृद्धि करना भी होता है। नंबर तीन पर अवरोधी किस्मों का विकास करना, जो अवरोधी किस्में होती हैं उनका भी विकास किया जा सकता है। नंबर चार पर बात करते हैं रोग एवं कीट अवरोधी किस्मों का विकास करना, रोग तथा कीट अवरोधी जो किस्में होती हैं उनका भी विकास किया जा सकता है। नंबर पाँच पर बात करते हैं नए क्षेत्रों में फसलों का विस्तार, जो नए क्षेत्र हैं उनमें भी फसलों का विस्तार हो सके ऐसे पादप प्रजनन के क्षेत्र उद्देश्य होता है। नंबर छः पर उद्देश्य होता है कि अनुकूलता में वृद्धि, मतलब ऐसी फसल को बनाना जो कि हर मौसम के लिए अनुकूल रहे, तो उसकी अनुकूलता में वृद्धि करना भी पादप प्रजनन का मुख्य उद्देश्य होता है, ठीक है। इसके बाद हम लोग बात करते हैं पादप प्रजनन का कृषि में महत्व। पादप प्रजनन का आप कृषि में महत्व, ये भी इंपॉर्टेंट, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका है। पाँच नंबर या फिर दस नंबर में आप लोगों से निश्चित तौर पर पूछा जाना है, तो आप लोग यहाँ से क्वेश्चन जरूर देख लीजिएगा एक बार, ठीक है। चलिए इसमें बात करते हैं पादप प्रजनन ही केवल एक ऐसी विधि है जिसके द्वारा प्रति इकाई क्षेत्रफल में प्रति इकाई समय में अधिकतम उपज ली जा सकती है, क्योंकि पादप प्रजनन द्वारा पौधों की आनुवंशिक रूपों को इस प्रकार से पुनर्गठित किया जाता है जिससे वे मानव की सामाजिक, आर्थिक एवं आवश्यकताओं की पूर्ति करने में सहायक हो सकें, ठीक है। ये कुछ पॉइंट इंपॉर्टेंट है, आप लोगों को पढ़ने में बहुत ही आसानी रहने वाली है इसमें, तो आप लोग पढ़ लीजिए। दो पॉइंटों में मैंने बांटा हुआ है, लगभग आप लोगों के पाँच नंबर के लिए ये एकदम सॉलिड मटेरियल रहने वाला है।
और मैंने जो एकदम सॉलिड मटेरियल वही आपको छांट के इस वीडियो में, पूरे वीडियो में प्रोवाइड कराया। आप लोग कहीं भी गौर से देखिएगा, कहीं भी आप लोगों को कोई भी वीडियो, इस वीडियो में कोई भी आप लोगों को गलत चीज़ नहीं मिलेगी। तो पादप प्रजनन के द्वारा फसलों के लागत मूल्य, कॉस्ट ऑफ कल्टीवेशन को भी कम किया जा सकता है, जैसे मूंग आदि में। ऐसे प्रभेद उत्पन्न की जा सकती हैं जिनमें सभी फलियां एक साथ पकें ताकि फसल की कटाई एक साथ की जा सके। ठीक है, ये तो क्या थे, ये आप लोगों की मैंने बताया था पादप प्रजनन की कृषि में महत्व था, ये जो मैंने आपको बता दिया पूरा। इसके बाद बात करते हैं हम, ये भी इंपॉर्टेंट टॉपिक रहने वाला आप लोगों का रिप्रोडक्शन। यहाँ से भी आप लोगों का क्वेश्चन बन सकता है और बहुत ही अच्छा क्वेश्चन बनेगा। प्रजनन उस प्रक्रिया को कहते हैं, रिप्रोडक्शन मतलब क्या होता है, प्रजनन। तो प्रजनन उस प्रक्रिया को कहते हैं जिसके द्वारा जीवित जीव समान प्रकार की संतानों को जन्म देते हैं। क्या कहते हैं, प्रजनन उस प्रक्रिया को कहते हैं जिसके द्वारा जीवित जीव समान प्रकार की संतानों को जन्म देते हैं, इसे प्रजनन कहा जाता है। यह नई पीढ़ी के व्यक्तियों के उत्पादन के जीवों की गुणन की क्रिया होती है। इससे क्या होता है, नए व्यक्तियों का उत्पादन होता है, जिसके की गुणन की क्रिया कहलाती है। उपयुक्त प्रजनन प्रक्रिया के चुनाव के लिए प्रजनन और परागण के तरीके का ज्ञान होना भी आवश्यक होता है। ठीक है, अब इसके बाद बात करते हैं types of reproduction. Type of reproduction में भी देख लेते हैं, ये दो प्रकार का होता है, एक लैंगिक जनन मतलब सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, नंबर दो पर आता है अलैंगिक जनन मतलब एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन। ठीक है, तो सबसे पहले इसमें बात कर लेते हैं हम लोग सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन क्या है, तो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन लैंगिक जनन होता है। तो लैंगिक जनन के लिए पौधों में नर युग्मक मेल गैमीट तथा नर युग्मक फीमेल गैमीट मादा युग्मक और मिलकर जाइगोट का निर्माण करते हैं, जिससे फिर पूर्ण पौधा बनता है। तो लैंगिक जनन क्या होता है आप, आप लोग समझ गए। नर युग्मक मतलब मेल गैमीट तथा फीमेल गैमीट मिलकर के जाइगोट का निर्माण करते हैं, जिससे आप लोगों का पूरा पौधा बाद में बन जाता है। इसे क्या कहते हैं, लैंगिक जनन मतलब सेक्सुअल रिप्रोडक्शन इसे कहा जाता है। ठीक है, अब ये भी आप लोगों से पूछा जाता है, इसमें कई टिप्पणियां मैंने आप लोगों को बताई जो आप लोगों के पाँच नंबर में पूछी जाती हैं। ये इसमें कुछ कम लिखा हुआ है, लेकिन आप लोगों को थोड़ा और बड़ा चढ़ा कर लिखना पड़ेगा, तभी आप लोगों को पाँच नंबर मिल पाएंगे। अब टिप्पणी किस पर पूछी जाती है, बीजाणु जनन मतलब स्पोरोजेनेसिस या बीजाणु जनन पर पूछी जा सकती है। ठीक है, इसमें सबसे पहले बात करते हैं लघु बीजाणु जनन मतलब सूक्ष्म बीजाणु जनन और गुरु बीजाणु जनन, micro microsporogenesis microsporogenesis and megasporogenesis के उत्पादन को स्पोरोजेनेसिस के रूप में जाना जाता है, मतलब स्पोरोजेनेसिस बीजाणु जनन के रूप में जाना जाता है इन दोनों के उत्पादन को। ठीक है, इसके बाद बात करते हैं पराग कोश के सूक्ष्म जीवाणु उत्पन्न होते ही सूक्ष्म जीवाणु जनन, जबकि मेगा स्पोर का निर्माण बीजांड ओव्यूल में होता है। ठीक है, मेगा स्पोर का निर्माण किसमें होता है, बीजांड या ओव्यूल में होता है।
इसके बाद बात करते हैं नेक्स्ट, हम नेक्स्ट की बात करते हैं तो इसमें सूक्ष्म बीजाणु जनन बताया गया है, माइक्रोस्पोरोजेनेसिस, जिसके बारे में अभी ऊपर बात कर रहे थे। तो परागाशय में परागकणों के निर्माण की क्रिया को माइक्रोस्पोरोजेनेसिस कहलाती है। ये क्रिया क्या कहलाती है? परागाशय में परागकणों के निर्माण की क्रिया माइक्रोस्पोरोजेनेसिस कहलाती है, जिसे सूक्ष्म जीवाणु जनन कहा जाता है, ठीक है। ये मैंने बहुत ही शॉर्ट में आप लोगों को बताया, आप लोगों को थोड़ा और बढ़ा चढ़ाकर या अच्छे से पढ़कर जाना है, जिससे आप लोगों का क्वेश्चन ना छूट पाए, ठीक है। दोस्तों अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लग रहा हो तो प्लीज़ इसे लाइक करते जाइए और अपने दोस्तों के साथ भी जरूर शेयर कीजिए। अगर चैनल पर नए हो चैनल पर सब्सक्राइब जरूर करिए। यार आप लोग वीडियो देख लेते हो, चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हो, लाइक भी नहीं करते हो और कोई कमेंट भी नहीं करते हो, तो प्लीज़ यार ज़रूर कर दिया करो ये, ठीक है। अब इसके बाद बात करते हैं हम लोग गैमीटोजेनेसिस। गैमीटोजेनेसिस क्या होता है? युग्मक जनन। युग्मक जनन क्या होता है? माइक्रोस्पोर और मेगास्पोर में नर और मादा युग्मक के उत्पादन को युग्मक जनन के रूप में जाना जाता है। माइक्रोस्पोर और मेगास्पोर में नर और मादा युग्मक के उत्पादन को युग्मक जनन के रूप में जाना जाता है, जिसे क्या कहते हैं? युग्मक जनन कहा जाता है और गैमीटोजेनेसिस इसे इंग्लिश में कहते हैं। इसके बाद आप लोगों की है मेगा गैमीटोजेनेसिस। अब आ गया मेगा, अभी तक गैमीटोजेनेसिस था, अब इसके बाद आ गया मेगा गैमीटोजेनेसिस। अब मेगा स्पोर के भ्रूण थैली मतलब एम्ब्रियो सैक, भ्रूण थैली किसे कहते हैं? एम्ब्रियो सैक को कहते हैं। तो मेगा स्पोर से भ्रूण थैली एम्ब्रियो सैक के विकास को मेगा गैमीटोजेनेसिस के रूप में जाना जाता है। अब आप लोग समझ गए होंगे कि मेगा स्पोर से भ्रूण थैली मतलब एम्ब्रियो सैक के विकास को मेगा गैमीटोजेनेसिस के रूप में भी जाना जाता है, जिसे मेगा गैमीटोजेनेसिस कहते हैं, ठीक है। इसके बाद हम लोग बात करते हैं लास्ट टॉपिक पर। लास्ट टॉपिक हमारा क्या है? फर्टिलाइजेशन। यहाँ से भी क्वेश्चन बन सकता है कि फर्टिलाइजेशन क्या होता है और ये किस प्रकार किया जाता है, फर्टिलाइजेशन की क्रिया का वर्णन कीजिए, इस प्रकार का आप लोगों का क्वेश्चन बन सकता है, ठीक है। तो इसमें हम लोग बात करते हैं, ये दो लाइनों की मैंने परिभाषा बहुत ही साधारण सी आप लोगों को बताई हुई है कि दो शुक्राणुओं में से एक के अंडकोशिका के साथ द्विगुणित द्विगुणित युग्मनज का निर्माण निषेचन के रूप में जाना जाता है। क्या जाना जाता है? दो शुक्राणुओं में से एक के अंडकोशिका के साथ द्विगुणित युग्मनज का निर्माण निषेचन के रूप में जाना जाता है, जिसे फर्टिलाइजेशन कहते हैं, ठीक है। तो दोस्तों अगर आप लोगों को ये वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहेगा जरूर ही, अगर आप लोगों को लग रहा हो कि ये वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहे तो प्लीज़ इसे लाइक कर दीजिए और कमेंट करके ज़रूर बताइए वीडियो आप लोगों को कैसा लगा, ठीक है। और इसी प्रकार की वीडियो आप लोगों के लिए कोशिश करूँगा कि अगले पेपरों में भी प्रोवाइड आप लोगों को करा सकूँ। बस आप लोग अपना सपोर्ट ज़रूर बनाए रखिए, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।